जय श्री राम प्रेमी भक्तों, क्या सभी भगवान को पा सकते हैं? तो कैसे? प्रेमी भक्तों, भगवान को पाने की बात नहीं है, भगवान को सबने पाया हुआ है, लेकिन जानते हुए भी अनभिज्ञ बने हुए हैं। हमने अप्राप्त को प्राप्त नहीं करना है, हमने प्राप्त को प्राप्त करना है, क्योंकि भगवान तो सभी जगह हैं, अंतर्यामी है, कण कण में विद्यमान है। तो पूछने वाले यह पूछ रहे हैं, क्या सभी भगवान को पा सकते हैं? तो कैसे? भक्तों, पाने के लिए कुछ करना पड़ता है और किसी भी क्षेत्र में कुछ पाने के लिए जब करते हैं और जितनी लगन से करते हैं उतना ही हम प्राप्त कर पाते हैं और पा भी लेते हैं। अब इसमें भगवान की बात आती है तो भगवान तो हमारे अंदर हैं, भगवान को पाने के लिए कहीं जाना नहीं है, भगवान तो हमें प्राप्त ही है, लेकिन हमने उनके साथ जुड़ना है, उनको जानना है कि भगवान हमारे अंदर हैं और वह कहाँ पर हैं और वह कैसे मिलेंगे। तो भगवान को मिलने के लिए हमारे संतों ने जो अभी तक समझाया है, समझा भी रहे हैं और आगे भी समझाते रहेंगे। उन्होंने कहा है उससे जुड़ने के लिए आपका जिस नाम पर विश्वास है, किसी का राम पर है, किसी का Krishna पर है, किसी का शिव पर है, किसी का राधा पर है, किसी का गणेश पर है, तो जिस नाम से आप जुड़े हुए हैं, जिस पर आपका विश्वास है, उसको आप पहले वाणी से याद करें। उसके बाद में जब वाणी बोलने के लिए असमर्थ हो जाए और वाणी से बोलना अच्छा ना लगे तो आप फिर मन से बोलें। और जब मन को भी अच्छा ना लगे, मन भी भर जाए बोलने बोलने से, तो फिर आप प्राणों के द्वारा उसको याद करें। यह तीन प्रक्रियाएं हैं।
और एक प्रक्रिया सुनने की भी है, वह है आप अपने कानों को बंद करके और उसको सुन भी सकते हैं। वह परमपिता परमात्मा की ही प्राकृतिक आवाज़ है, जो है, जो बिना बजाए बज रही है। उसमें भी अगर हम ध्यान लगाते हैं तो भी हम भगवान को प्राप्त कर सकते हैं, भगवान को पा सकते हैं। और अगर हम, जैसे हमने बताया, पहले वाणी से, फिर मन से और उसके बाद प्राणों के द्वारा, अगर उसका हम ध्यान करें, उसके लिए हम अभ्यास करें, तो ऐसा है ही नहीं कि आप परमात्मा को नहीं पा सकते हैं। बहुत संतों ने, बहुत भक्तों ने उसको पाया है और पाने के लिए प्रयास भी कर रहे हैं। बस ये है कि आप एक बार लाइन में लग जाइए, यानी कि आप एडमिशन ले लीजिए स्कूल में और ध्यानपूर्वक अच्छी तरह से मन लगा करके और आप पढ़ते रहें, तो धीरे धीरे अगली क्लास में आप चढ़ते चले जाएँगे और एक दिन आप ऊँची क्लास में जा कर के जो हासिल करना चाहते हैं, जो आप बनना चाहते हैं, जो आ, आप परमात्मा को पा कर के परमात्मा से चाह रखते हैं, वह आपको अवश्य ही मिल सकता है। इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन चलना आपको पड़ेगा, करना आपको पड़ेगा और जैसे जैसे आप आगे बढ़ते रहेंगे आपको अपनी मंजिल अवश्य मिलेगी, इसमें कोई संशय नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि भगवान किसी को मिलते हैं, किसी को नहीं मिलते हैं, लेकिन भगवान का जो क्षेत्र है, आध्यात्मिक जो क्षेत्र है, उसमें आपको उतरना होगा और पूरी तरह से संतों की सेवा, संतों का सत्संग, ध्यान और कीर्तन, ये सब आपको अपनाना होगा अपने जीवन में। तो धीरे धीरे आप भगवान की तरफ चलते चले जाएँगे और एक समय ऐसा आएगा कि भगवान को आप पा सकते हैं, भगवान को आप जान सकते हैं, भगवान से आप मिल सकते हैं। तो आशा करते हैं आप भगवान को पाने के लिए ये सब करेंगे और भगवान को प्राप्त करेंगे। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।